अच्छा, विपक्ष बार बार इस बात को कहता रहा है और अभी भी कह रहा है कि ऐसा नहीं कि JPC की मांग पहले ना की गई हो और JPC पहले ना बिठाई गई हो। तो इस बार जब पूरा विपक्ष 17-18 पार्टियां एक साथ खड़ी हो गई हैं और संसद जो है बिल्कुल ठप पड़ा है, कामकाज बिल्कुल ठप पड़ा है, जनता का जो पैसा है वो सारा का सारा लग रहा है, आगे कुछ भी नहीं हो पा रहा, तो क्या अगर इस मांग को कर लिया जाए तो ऐसा ना हो कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए?
ऑलरेडी कमेटी एक बन गई है ना स्पेशलिस्ट की, माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्देश में।
हम्म। नहीं, वो JPC की बात कर रहे हैं।
भाई मैंने कहा ना, जो उच्चतम न्यायालय ने कमेटी बनाई है उसमें तो सब एक्सपर्ट्स हैं।
हम्म।
JPC तो एक पॉलिटिकल एंगल ले सकती है, बट जो माननीय उच्चतम न्यायालय ने एक कमेटी गठित की है उसमें सब स्पेशलिस्ट हैं, तो उस पर क्यों नहीं भरोसा कर रहे?
हम्म। हम्म। हम्म।
आज दिक्कत ये है, विपक्षी लोग देश की संवैधानिक संस्थाओं को कटघरे में कर रहे हैं।
हम्म।
वो भाजपा का विरोध करते करते इस कदर आगे निकल जाते हैं कि वो जो हमारी संवैधानिक संस्थाएं हैं उन पे आरोप लगाते हैं।
नहीं, वो तो ये कहते हैं कि हम्म।
चुनाव हार जाएं तो इलेक्शन कमीशन पे आरोप, ईवीएम पे आरोप, जब जीत जाएं तो शांत।
ईवीएम पर, हम्म। हम्म।
आप देखिए ना अभी हिमाचल में क्या हुआ।
हम्म। हम्म।
हिमाचल में जो टोटल डिफरेंस है वो 0.9 परसेंट का है, चौंतीस हजार वोटों का लगभग अंतर है।
जी जी। जी जी।
सरकार बनी ना उनकी।
हम्म।
अगर ईवीएम में या इलेक्शन कमीशन वो गड़बड़ करता तो इतने वोटों को मैनेज नहीं करते।
तो वो तो कहते हैं कि सेमीफाइनल वो हमें जीतने देते हैं, यानी जितनी बाईपोल होते हैं या छोटे चुनाव होते हैं वो हमें जीतने देते हैं, लेकिन देश का जो बड़ा चुनाव होता है वहां पर ये पूरी तरीके से अपने आप को काबिज कर देते हैं।
ये उनके मन का वहम है।
हम्म।
हम लोग बाईपोल भी जीतते हैं, मेन इलेक्शन भी जीतते हैं और उसके पीछे हमारी मेहनत, माननीय प्रधानमंत्री जी का नेतृत्व।
हम्म। हम्म।
आज पूरी दुनिया मानती है ना कि भारत उभरती हुई अर्थव्यवस्था है।
हम्म।
आज भारत विश्व की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है।
जी।
आज भारत के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है जिसमें उसने पूरे दुनिया को एक रास्ता दिखाने का काम किया है।
हम्म।
तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। मैं अपने विपक्षी साथियों से अनुरोध करूंगा वो भाजपा का विरोध करें, देश का विरोध ना करें।
आपने कहा कि स, जो संवैधानिक संस्थाएं विपक्षी पार्टियां उनका विरोध करें, जबकि आरोप उनका ये है कि सत्ताधारी दल भाजपा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है इन संस्थाओं का बेजा और दुरुपयोग कर रही हैं विपक्ष के खिलाफ।
जितने भी मामले हैं जिनमें जांच एजेंसी जांच कर रही है उनमें कुछ मिल रहा है ना?
हम्म। हम्म।
अभी टीएमसी यही कहती थी करोड़ों रुपए कैश मिले।
हम्म। हम्म।
आप तो उस चीज़ के चश्मदीद गवाह हैं कि पूरा मीडिया पे दिखाया गया।
जी। हम्म।
आप क्या कहेंगे कि आज जिस भी आदमी की पोल खुलती है वो आरोप लगाना शुरू कर देता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं, लेकिन आप ये समझे कि पहले आप लोग विपक्ष में थे तो आप लोग आरोप लगाते थे कि सीबीआई जो है वो कांग्रेस का तोता है, सत्ताधारी दल का तोता है। तो ये कहूँ कि जो सत्ता पे होता है ये एजेंसियां उनका तोता बन जाती है?
देखिए, मुझे उस पीरियड का नहीं पता, लेकिन आज जितनी भी एजेंसियां हैं वो निष्पक्ष रूप से काम कर रही हैं और उनकी कार्य प्रणाली को आप बहुत, अगर आप पास से देखेंगे तो नज़र आएगा कि वास्तव में वो फेयर काम कर रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।